मेरे परिवार जनों हमारे देश में किसानों को लेकर क्रिशी निती को लेकर जो चर्चाए होती हैं पहले की सरकारों में उसका दायरा भी बहुत सिमित था दोस्तों हमारे देश के परधार मंतरी जी संसद में खड़े होकर किसानों की बात करते हैं इस देश के किसानों के साथ क्या भीती है उपर के कुछ एक वर्ग को समाल लेना और उनी से अपने राजनीती चलाए रखना 80-80-30 इस देश का ये वर्ग है इन थोटे किसान उपेचित थे उनकी आवाद कोई सुने वाला नहीं था रैलियों में सभाओं में कहते फिरते हैं कि मेरे लिए इस देश का किसान ही सबसे बड़ी जाती है मैं उनके लिए काम करता हूँ अब समझ आ रहा है कि कितना काम करते है आज हालत ये बना दी गई कि अपनी मांग रखने के लिए अगर किसान आना चाहे तो उन्हें आने नहीं दिया जाएगा काटे बिच्वा दिये जाएंगे सडक पर कीले बिच्वा दिये गई है बड़े बड़े सिमेंट के बेरिकेट लगा दिये गए है नोर्थ इस दिल्ली में गैरा फरवरी से धारा 144 लागू कर दी गई है और इतनी तयारी किसके लिए की गई हमारे अंदाता देश के किसानों को रोकने के लिए क्या गजब हाल है मोधी सरकार का एक तरफ चोदरी चलन सिंग को भात रतन देने का एलान किया और अब दूसरी तरफ किसान आंदोलन को रोकने के लिए कीले गाड़ दी गई नमस्कार दोस्तों मैं हिमान सी कशप आपके साथ आप देख रहे है जुनता की अवास आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर पहली बार जुनता की अवास लू चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें गंटी ज़रूर बजाए चैनल की भी और सरकार की भी आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जुनता का साथ देजिए और उसकी ताकत बनिए जुनता की अवास बनिए और हो सके तो इसकी लिए चैनल को जोइन भी करें दोस्तो एक बार पहले भी किसान कानून के दायरे में रहकर आंदोलन कर चुके है जिससे मोधी सरकार को किसानों के आगे जुकना पड़ा था इसमरित काल में राम में सरकाल में कैसे दिन देखने पड़ रहे है कि किसानों को वादा पूरा कराने के लिए दबाव बनाने के लिए फिर से आंदोलन का सहरा लेना पड़ रहा है किसानों की दिल्ली घहराग को रोकने के लिए हर्याना और पंजाब से लगने वाले सिंगू बोर्डर पर कटीले तार लगा दिये गए है सड़कों पर सिमेंट के बेरिकेट है दिल्ली में गाजीपूर टीकरी और सिंगू बोर्डर पर भी दिल्ली पुलीस तयारी कर रही है ताकि किसानों को दिल्ली में परवेश करने से रोका जा सके गाजीपुर बोर्डर पर पुलीस की गाड़िया और बैरिकेट खड़े कर दिये गए है सीसी टीवी और लाउड स्पिकर भी लगाय जा रहे है पुलीस परशाशन को डर है कि कहीं पश्री मुतर परदेश के दूसरे संग्ठन भी इसमें शामिलना हो जाए अगर ऐसा होता है तो संभव है कि दिल्ली मेट राजमार भी बादित हो सकता है किसान आंदोलन को देखते हुए दिल्ली की कई सीमाओं पर यातायाद परभावित रहेगा नोर्थीच दिल्ली के साथ ही साधरा जिला के फर्ष बजार गांदी नगर विवेक व्यार सीमापूरी जैसे इलाकों में धारा 144 लागू होगी अमिर्चर व्यास में किसानों का बड़ा जत्ता दिल्ली कूछ करने के लिए तैयार है बड़ी संख्या में किसानों के ट्रेक्टर कतार में खड़े है वाटर कैनन और वजर वहानों को तैनात किया गया है वहानों की आवाजाई में बादा डालने के लिए घगर नदी के तलकी खुदाई की गई है हर्याना सरकार ने 11 से 13 फरवरी तक अंबाला, कुरुशेज, कैथल, जीन्द, हिसार, पतेयाबाद और सिर्सा समेत साथ जिलो में मोबाइल, इंटरनेट सेवाए और बर्क, SMS निलंबित कर दिये गए है 13 फरवरी को होने वाले किसान आंदोलन में किसान मजदूर मोर्चा, सर्वन सिंग पंधेर की किसान मजदूर संगर समीती, भारते किसान यूनियन सहीद भगत सिंग, भारते किसान यूनियन जनरल सिंग, और भारते किसान यूनियन एकता अजाद दिलबाग सिंग, और गु संयुक किसार मोर्चा उठा रहा था इसमें सबसे बड़ी मांग फसलों की न्यूंतम समर्थर मुल्य की गारंटी वाला कानून है इसके अलावा बिजली की दरों में रियायत और कर्ज माफी का भी मुद्दा है All India किसान सबा के उपाध्धक्ष आनत्म होला ने बताया कि संयुक किसान मोर्चा के कुछ स्पिलिंटर संगण जो अलग हो गए थे यह उनका आंदोलन है ओल इंडिया किसान सभा ने भी किसानों के आंदोलन से फिलाल दूरी बनाई हुई है जबकि संयुक किसान मोर्चा के बैनर तले 16 फरवरी को राष्ट व्यापी भार्थ बंद का आवान किया गया है जिसमें तमाम किसान और मजूर पूरे दिन हड़ताल और काम बंद करेंगे दोपैर 12 बजे से लेकर साम 4 बजे तक देश के सबीर राष्टे राजमार्गों का घेराब किया जाएगा और हाईवे बंद किये जाएंगे ओल इंडिया किसान सबा का कहना है कि सरकार ने स्वामी नाथन को भार्थ रतन दे दिया लेकिन उनकी सिफारिस नहीं मानी गई पर सासन किसी भी तरह की कोताई नहीं बरतना चाहता केंद सरकार की ओर से प्यूश गोयल समेत मंत्रियों का परतिनीदी मंडल किसानों से एक दोर की बादचित कर चुका है बारा फरवरी को यानि आज चुन्डी गड में इन किसान निताओं के साथ केंद्रियों मंत्रि प्यूश गोयल अरजुन मुंडा और नित्यानंद राय का परतिनीदी मंडल फिर मुलाकात करेगा चुनावी साल में सरकार किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती और इसलिए हर संभव किसानों को मानने की मसकत चल रही है केंद्रे खुफे एजिंसी के कदिकारी के हवाले से एजिंसी ने बताया कि किसान भी बेरिकेट सटाने के लिए तियारी कर रहे है ट्रेप्ट्रों में हाइड्रोलिक उपकरन लगाए गए है आसुगेस के गोले से लड़ने के लिए आग परतिरोधी हार्ड शेर्ड ट्रेलर त्यार किये जा रहे है उनों ने इन संसोधित वहानों के साथ अभ्यास भी क्या है बता दे कि किसानों के कई कापिले दिल्ली की तरफ चल पड़े है बेरिकेर्स तोड़ते हुए किसान लगाता दिल्ली की ओर आगे बढ़ रहे है पंजाब के मुखे मंतरी भगवंत मान ने केंच सरकार से अपील की है कि वह किसानों की जायज मांगों को स्विकार कर ले उन्होंने किसानों को दिल्ली कूच रोकने के लिए रास्तों पर कीले और कंटीले तार लगाने पर दुख जताते हुए रविवार को ट्विट किया है मही अध्यक्ष मलीका अरजून खरगे ने कहा कि वह दिल्ली कूच में किसानों के साथ है उन्होंने कहा कि दसवर्षों में मोधी सरकार ने किसानों को बरबाद कर दिया है 2024 में हमारी सरकार बनेगी तो तीनों क्रिशी कानून रद होंगे मोधी सरकार किसानों के आंदोलन को खतम करना चाहती है लेकिन कोंग्रेस किसानों के साथ खड़ी है बताया जा रहा है कि पुलिस गाउं गाउं जाकर किसानों को धमका रही है चेतावनी दे रही है कि किसान आंदोलन में शामिल मत होना अगर हुए तो नतीजा अच्छा नहीं होगा कारवाई होगी तुम्हारे खिलाब आज तक की तिहास में ये कभी नहीं हुआ होगा देश में एक वक्त था जब एमर्जन्सी लाग हुई थी उसी एमर्जन्सी का हवाला देते हुए पी-म मोदी संसद में कई बार बोल चुके है वो अपातकाल था तो क्या ये अपातकाल नहीं है दोस्तों ये एमर्जन्सी नहीं है तो क्या है फिर जहां किसानों को उनका हक उनका अधिकार इस्तेमाल करने का भी हक नहीं दिया जा रहा है दोस्तों क्या किसान आंदोलन पहली बार हो रहा है क्या पहले इस देश में आंदोलन नहीं होते थे क्या प्रोटेस्ट करने का दिकार किसानों को नहीं है जो काम, रवया, मोधी सरकार किसानों के साथ अपना रही है ऐसा तो देश की सीमा पर किया जाता है पर यहां तो राज्ये की सीमाओं पर ही काटे बिचा दे गए है मोधी सरकार के इस रवये पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट कर जरू बताए और बागी खबरों के लिए देखते रहे हैं जो अनता के अवास